ट्रेन शब्ट सुनते ही हमारे जैन में खयाल आता है कई सारे डिब्बों और उसके अंदर बैठने के लिए कई सारी सीटों का लेकिन कैसा हो अगर ये ट्रेन किसी राजा महराजाओं के महलों या फर किसी फाइव स्टार होटेल जैसे हो तो जहां दोस्तों आजम आपको दि ज्यादा हो लेकिन मंजिल से ज्यादा इनका सफर आपको हमेशा याद रहेगा लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर दबाएं पैलेस ओन वील्स पेशे आपके सामने भरत का पहला शाही ट्रेन पैलेस ओन वील्स जो दुनिया के टॉप आलिशान ट्रेनों में शुमार है यह ट्रेन अपने आप में एक चलते फिरते महल की थरा है जिसमें सफर के दौरान लोग राजशाही का पूरा लुद्फ उठा सकते हैं इस ट्रेन के प्रतेक डब्बे का नम भरत के राजगरानों के नम पर रखा गया है यह ट्रेन खास तोर पर राज़ा महराजाओं की धरती राज़स्थान की सर करवाती है और इसमें एक रात का किराया पचास जज़ा रुपे के बराबर है इसमें अलिशान बार, स्पा, रस्टरॉंट, राज़स्थानी स्टाइल में सजाया गया डाइनिंग रूम जैसी तमाम शाही से विधाय मौजूद है महराजा एक्सप्रेस नाम से आपको अंदाजा लग गया होगा कि यह कितना अलिशान होगा यह एक ऐसा ट्रेन है जिसमें सफर के दोरान आपको शाही जीवन जीने का मौका मिलेगा इस अलिशान ट्रेन के दोरा आजन्ता, उदैपूर, जोदपूर, बिकानेर, जैपूर और दिली तका सफर कराया जाता है इसमें मयूर महल और रंग महल के नाम के दो रस्टरॉंट और बार की भी सुवधा है इसके अलावा हर के बिन फोन से लेकर इंटरनेट तक कई सुवधाओं से लैस है इस ट्रेन के खड़कियां आम ट्रेनों के मखाबले बड़ी-बड़ी हैं तक कि साइट सीन का एक भी मौका आपके हाथ से न छोटे वैसे तो महराश्रुक की सैर करने के लिए आपको कई ट्रेने मिल जाएंगे लेकिन डेकर नोडिसी की बाहत ही कुछ और है इस ट्रेन का शांदार इंटीरियर, स्वादश्ट भोजन और इसकी बेहतरीन सीथ सफर को यादगार बना देती हैं इसमें एक छोटा जिम, बार, रस्टरॉंट, स्पा और अन्य फाइव स्टार सविधाय मौजूद हैं साथे हर एक डिब्बे, इंटरनेट, एर कंडिशनिंग, टीवी जैसी सारी लग्शिरी सुविधाओं से लैस है इस शाही ट्रेन का किराया 2.9 लाग से लेकर 4.3 पांच लाग रोपय थक है इसका शांदर सफर महराश्टर के विरासत स्थलों के साथ साथ गोवा में सुन्दर समुद्र तटो का अनंद देता है सन 2009 में शुरू की गई इस ट्रेन को विशेश रूप से पर्याटन को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था जो राजस्थान के अलावा देश के अन्य पर्याटन स्थलों की भी सेर कराती है यह अलिशान ट्रेन भी सभी लग्शरी सुविधाओं से लैसे जिसमें सूपर डिलक्स रूम, रिस्टरॉंट, बार, फिटनेस सेंटर, पा, सलून आदी शामिल है इसमें यात्रियों को भरतिये खाने के साथ European, Chinese और Continental खाना भी सौफ किया जाता है एक व्यक्ति का एक दिन में इसका किराया सूपर डिलक्स में करीब 1,15,000 रुपए और डिलक्स में 57,000 रुपए है Golden Chariot Golden Chariot अपने शाही सफर के लिए दुन्या भर में प्रसिद है जो करनाटका और गोवा के महतोपूर्ण पर्याटन स्थालों का सफर कराती है इसके डिब्बे बैंगनी और स्वर्ण रंग से रंगे गए हैं किसे फाइव स्टार होटेल की तरह सजी इस शाही ट्रेन में हर साल हजारों टूरस सफर करते हैं इसमें एक रेस्टरॉंट, या द्री सलून, शांदार बिज्रूम, जिम, स्पाब, पार, आदी सभी लग्शरी सुवधाय मौजूद हैं इसका किराया भी लाखों में है दूस्तों आप इन में से कौन सी ट्रेन में सफर करना सबसे ज़्यादा पसंद करोगे मुझे कॉमेंट में जरूर बताएं दूस्तों आज की एपिसोड में बस इतना हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे साथे बिल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो का आपको अपडेट मिल सके तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद